नमस्कार दोस्तों, मैं Vikash Bhardwaj एक बार फिर आप सभी का मेरे इस वीडियो में स्वागत करता हूं। आज का यह video mini test series number 12 है। इसमें 20 वस्तुनिष्ठ प्रश्न रखे गए हैं जो कि RPF नियम से संबंधित है। अगला एक दो तीन वीडियो दो मतलब दो तीन वीडियो जो है वो RPF नियम से संबंधित आएगा, जिसमें कि हम सारे महत्वपूर्ण नियमों को कवर करेंगे, जो कि 12 तारीख के एग्जाम में आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा और आगे भी जो एग्जाम आएंगे रूल 70 या 72 के, उसमें महत्वपूर्ण रहेंगे। आप मेरे वेबसाइट पर रोज़ विजिट करते रहिए। वेबसाइट पर भी कुछ कंटेंट अपलोड किए जा रहे हैं जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। राजभाषा संबंधित लमसम वहाँ पर 70 क्वेश्चन दिए गए हैं जहाँ से सवाल ज़रूर आएंगे, ज़रूर विजिट करके उसे देखिएगा। आज का मोटिवेशन कोट आपके लिए है, व्यक्ति अपने विचारों से निर्मित प्राणी है, वह जो सोचता है वही बन जाता है। महात्मा गांधी। गांधी जी का विचार यह कह रहा है कि जैसा आप अपने विचारों में निर्मित होते हैं वैसा ही आप बन जाते हैं। जैसे मुझे आप लोगों के लिए मदद करने में अच्छा लगता है, आप लोगों के सफलता में सहयोग देने में अच्छा लगता है, तो मैं आपके लिए दिन रात काम करता हूँ, जितना समय मिलता है आपके लिए उसे निकालता हूँ। ठीक उसी प्रकार से आप भी अपने विचारों में निर्मित बनिए, विचार जैसे भी आप रखेंगे वैसा ही आप बन जाएंगे। चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो।
नमस्कार। अगर आप मोबाइल का उपयोग करते हैं, अगर आप ई कॉमर्स वेबसाइट से सामान भी खरीदते हैं, डीटीएच का उपयोग करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी का बिल भी पे करते हैं, फिल्म भी देखने जाते हैं, तो इन सभी चीज़ों का उपयोग आप ज़रूर करते होंगे। लेकिन आप इन सभी चीज़ों का उपयोग करते वक्त सिर्फ खर्च ही करते होंगे। चाहे आप किसी भी प्रकार के वैलेट का उपयोग करें, वहाँ से आपको ना तो कैशबैक ना ही किसी प्रकार की कमीशन मिलती है। तो इन सभी के सॉल्यूशन के लिए नेक्स्ट मनी वॉलेट को प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। नेक्स्ट मनी आपको क्या करता है, इन सभी खर्चों पर कैशबैक, रिवार्ड पॉइंट और कमीशन देकर आपको सुविधा व बचत दोनों देता है। एक और ही उपयोगी चीज़ है कि जब आप इस ऐप को किसी को रेफ़र करते हैं तो आप रेफरल के बाद भी अर्न करते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में विजिट करिए और इसे लिंक से डाउनलोड करिए। नेक्स्ट मनी को डाउनलोड करें, कैशबैक पाएँ, कमीशन पाएँ और अपने जीवन को सुविधाजनक बनाएं।
चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। पहला सवाल देखते हैं। जो पहला सवाल है वो है, in which rules of railway protection force is the principal chief security commissioner defined. Railway सुरक्षा बल के किस नियम में प्रधान मुख्य सुरक्षा आयुक्त को परिभाषित किया गया है? क्या ये रूल टू ए में है, रूल टू बी में है, रूल टू सी में है या रूल टू के डी में बताया गया है? क्या है दोस्तों सही? सही उत्तर है option number D, rule two के डी में बताया गया है, प्रिंसिपल चीफ सिक्योरिटी कमिश्नर को डिफाइन किया गया है। दूसरा सवाल है, court of inquiry is defined in which rule of railway protection force. Rail सुरक्षा बल के किस नियम में जांच न्यायालय परिभाषित किया गया है? क्या ये रूल टू के ई में है, रूल टू के एफ में है, रूल टू के जी में है या रूल टू के एच में है?
सही उत्तर है दोस्तों option number B, rule two के एफ में कोर्ट ऑफ इंक्वायरी के बारे में बताया गया है। चलेंगे आगे। जो तीसरा सवाल है वो है central crime bureau is described in which rule of railway protection force. Rail सुरक्षा बल के किस नियम में केंद्रीय अपराध ब्यूरो के बारे में बताया गया है? क्या ये रूल सेवन है, रूल एट है, रूल नाइन है या रूल टेन है? बहुत ही आसान और बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर होगा, रूल एट। चौथा सवाल है branches of the force on a zonal railway is described in which rule of railway protection force. Rail सुरक्षा बल के किस नियम में आंचलिक रेल में बल की शाखाओं के बारे में बताया गया है? क्या ये नियम चौदह रूल फोर्टीन में है, रूल फिफ्टीन में है, रूल सिक्सटीन में है या रूल सेवनटीन में है? सही उत्तर है दोस्तों option number C, rule sixteen में इसके बारे में बताया गया है। पहले क्या थी, बल की तीन शाखाएं थी, तीन ब्रांचेस थी, जिसमें एग्जीक्यूटिव ब्रांच था, फिर फायर ब्रांच था और प्रोसिक्यूशन था। तो जैसे कि फायर और प्रोसिक्यूशन को ओमिट कर दिया गया है, मतलब हटा दिया गया है, अब अब सिर्फ एग्जीक्यूटिव ब्रांच ही हमारे पास बचा है, जो कि नियम सोलह बताता है। चलेंगे आगे। पांचवा सवाल है according to the rule of railway protection force how many wings are there in the executive branch. जो एग्जीक्यूटिव ब्रांच अब बचा है वो रेल सुरक्षा बल का, उसमें कितनी विंग है, कितने विंग होंगे? क्या तीन है, चार है, पाँच है या छः है? ऑप्शन इसका सी सही उत्तर होगा दोस्तों। अभी पांच विंग है हमारे एग्जीक्यूटिव ब्रांच में, कौन कौन से हैं उसे देख लेते हैं हम लोग। पहला है स्टैटिक विंग, दूसरा है मोबाइल विंग, तीसरा है क्राइम विंग, चौथा है स्पेशल विंग एंड पांचवा जो है वो स्टोर विंग के बारे में बताया गया है। तो ये पांचवा सवाल था। छठा सवाल देखते हैं, security control room is described in which rule of railway protection force. Rail सुरक्षा बल के किस नियम में सुरक्षा नियंत्रण कक्ष वर्णित है? क्या ये रूल एटीन में है, रूल नाइनटीन में है, रूल ट्वेंटी में है या रूल ट्वेंटी वन में है? सही उत्तर है दोस्तों option number C, rule twenty में इसके बारे में बताया गया है। चलेंगे आगे। छठा सवाल, सॉरी सातवां सवाल है, which rule of railway protection force describes the administrative power of the directive director general. Rail सुरक्षा बल के किस नियम में महानिदेशक की प्रशासनिक शक्ति का वर्णन है? क्या ये नियम पच्चीस है, नियम छब्बीस है, नियम सत्ताईस है या नियम अट्ठाईस है? रूल पच्चीस, रूल छब्बीस, रूल सत्ताईस या रूल अट्ठाईस में बताया गया है। सही उत्तर है दोस्तों option number C, rule twenty seven में इसके बारे में बताया गया है। General powers and function of enrolled member of the force is described in which rule of railway protection force. बल के नामांकित सदस्यों के सामान्य शक्तियां और कार्य रेलवे सुरक्षा बल के किस नियम में वर्णित है? क्या ये rule thirty, rule thirty six, rule forty one या रूल फोर्टी टू में बताया गया है? सही उत्तर है दोस्तों option number C, rule forty one में इसके बारे में बताया गया है। चलेंगे आगे। नौवां सवाल है, restriction on the deployment of force is described in which rule of railway protection force. बल की तैनाती पर प्रतिबंध रेलवे सुरक्षा बल के किस नियम में वर्णित है? क्या ये rule thirty, rule thirty six, rule forty one या रूल फोर्टी टू में वर्णित है?
सही उत्तर है दोस्तों option number D, rule 42 में restriction on deployment of the force के बारे में बताया गया है। चलेंगे दसवें सवाल पर, which rule is made for the purpose of section 14 of the RPF act. RPF अधिनियम की धारा 14 के प्रयोजन के लिए कौन सा नियम बनाया गया है? अब इस सवाल के लिए आपको RPF एक्ट से RPF एक्ट के सेक्शन 14 में क्या बताया गया है उसके बारे में अगर पता होगा तब आप इसका सही उत्तर कर सकते हैं। कुछ ऐसे लिंक्ड क्वेश्चन भी आपसे पूछने की संभावना हो सकती है आपके एग्जाम में। क्या ये रूल 41 है, रूल 42 है, रूल 43 है या रूल 44 है? सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, रूल 43 में जो है, रूल 43 जो है वो सेक्शन 14 ऑफ RPF एक्ट के प्रयोजन के बारे में बनाया गया है। अब आप यहाँ पर मुझे कमेंट करके बताइएगा कि सेक्शन 14 ऑफ RPF एक्ट क्या है और रूल 43 क्या है, इसमें क्या संबंध बनता है। तो दोनों का हेडिंग आप कमेंट करिएगा, नहीं पता है तो आप खोज के गूगल के कहीं से भी करिएगा ताकि आप इस सवाल दोबारा आपसे पूछा जाए तो फिर गलत होने की संभावना ना के बराबर रहे। चलिए आगे चलते हैं। ग्यारहवां सवाल है, refresher course is described in which rule. Refresher course किस नियम में वर्णित है? Rule 66, rule 67, rule 68 या रूल 69। बहुत ही आसान सवाल, ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर है। रूल 66 में रिफ्रेशर कोर्स के बारे में बताया गया है। बारहवां सवाल देखते हैं, guideline for departmental promotion committee for holding selection under rule 70 is mentioned in which rule. नियम 70 के तहत चयन के लिए विभागीय प्रोन्नति, विभागीय पदोन्नति, सॉरी, पदोन्नति समिति के लिए दिशा निर्देश किस नियम में उल्लेख है? क्या ये रूल 70, रूल 71, रूल 72 या रूल 73 में वर्णित है? बहुत ही आसान सवाल और पूछा भी गया है ये। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है, रूल 71 में इसके बारे में बताया गया है। चलेंगे हम अपने अगले सवाल पर। तेरहवां सवाल है, deputation of members of the force to other department is mentioned in which rule. अन्य विभागों में बल के सदस्यों की प्रतिनियुक्ति किस नियम में वर्णित है? क्या ये नियम 70, नियम 71, नियम 75 या नियम 77 है? सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, नियम 77, रूल 77 में इसके बारे में बताया गया है। चौदहवां सवाल, distribution and transfer of member of the force is described in which chapter of rule. यहाँ अध्याय के बारे में जिक्र किया गया है, बल के सदस्यों के वितरण और हस्तांतरण के संबंध में या के संबंध में किस अध्याय में वर्णित है? क्या ये चैप्टर 4 है, चैप्टर 5 है, चैप्टर 6 है या चैप्टर 7 है? सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, चैप्टर 7 में इसके बारे में बताया गया है। चलेंगे आगे। पंद्रहवां सवाल है, डिटर्मिनेशन Of seniority on interzonal transfer is described under which rule. अंतर क्षेत्रीय स्थानांतरण पर वरिष्ठता का निर्धारण किस नियम के तहत वर्णित है? क्या ये रूल 95, रूल 97, रूल 99 या रूल 100 में है? सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, रूल 99 में इसके बारे में बताया गया है। सोलहवां सवाल, quantum of leave is described under which rule. अवकाश की मात्रा किस नियम के तहत वर्णित है या किस नियम में वर्णित है? तो रूल 103, रूल 104, रूल 105 या रूल 106। तो बहुत ही आसान ऑप्शन नंबर ए, रूल 103 में क्वांटम ऑफ लीव के बारे में बताया गया है। चलेंगे आगे। Annual performance appraisal is describe under which rule. काम का वार्षिक मूल्यांकन किस नियम में वर्णित है? Rule 106, rule 107, रूल 108 या रूल 109 में? सही उत्तर क्या है दोस्तों? रूल 107 में ए पी ए आर के बारे में बताया गया है, एनुअल परफॉर्मेंस अप्राइजल रिपोर्ट। चलेंगे आगे। अठारहवां सवाल, confidential report in respect of constables and under officers is describe under which rule. Constable और अवर अधिकारियों के संबंध में गोपनीय रिपोर्ट किस नियम में वर्णित है? क्या ये रूल 108 क्लॉज 1, 108.2 या 108.3 या 108.4 किस में वर्णित है? तो बहुत ही आसान है, सबसे नीचे का रैंक क्या है हमारा? कांस्टेबल और अवर अधिकारी जो कि हेड कांस्टेबल जिसे कहिए, तो कांस्टेबल और अंडर ऑफिसर जो है वो सबसे नीचे है, तो सबसे पहला वही है 108 के एक में इसके बारे में बताया गया उनके गोपनीयता रिपोर्ट के बारे में। इसी तरह से सीनियरिटी पे जाइए तो जो हमारे सबॉर्डिनेट ऑफिसर है, फिर सुपीरियर ऑफिसर है, उन सब के बारे में जिक्र आता है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। चलेंगे अपने अंतिम स्लाइड पे। Redressal of individual grievances is described under which rule. व्यक्तिगत शिकायतों का निवारण किस नियम के तहत वर्णित है? रूल, रूल 112, रूल 113, रूल 109 या रूल 110 में वर्णित है। तो व्यक्तिगत शिकायत के बारे में पूछ रहा है तो ऑप्शन नंबर सी होगा, 109 में इसके बारे में वर्णित है। चलते हैं अंतिम सवाल पर आज के वीडियो के। Which rule of the railway protection force lays down restriction on political and civilian activities. जो हमारे बल हैं रेल सुरक्षा बल के, किस नियम में राजनैतिक और असैनिक क्रियाकलाप पर प्रतिबंध को बताता है? तो क्या ये रूल 113 है, रूल 114 है, रूल 115 है या रूल 116 में बताया गया है? मतलब कि आप पॉलिटिकल एक्टिविटी में हिस्सा नहीं लेंगे, सिविलियन एक्टिविटीज़ में भी हिस्सा नहीं लेंगे, असैनिक संबंधी जो है असैनिक क्रियाकलाप है, तो किस में बताया गया, किस नियम में इस रिस्ट्रिक्शन के बारे में बताया गया है? सही उत्तर क्या है दोस्तों? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, रूल 116 में इसके बारे में बताया गया है। इस तरह से 20 महत्वपूर्ण सवालों को हम लोगों ने Mini Test Series 12 में देखा। एक और सूचना कि अगर तक अभी तक आप लोग फेसबुक पेज पर नहीं जुड़े हैं तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फेसबुक पेज से जुड़िए, मेरे इंस्टा हैंडल पे जुड़िए, विकास कुमार मिश्रा एट नाइन वन से इंस्टा हैंडल है मेरा, वहाँ पर आप जुड़िए। सब जगह जुड़ के रहिए ताकि किसी भी तरीके से कोई भी इंफॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। चलिए इस वीडियो को यही समाप्त करते हैं। अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको जीतने में मेरा कुछ सहयोग रह सके। और ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन करिएगा। कुछ लोगों का यह कंप्लेन था कि सर आपके वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है, तो जिन लोगों का यह कंप्लेन है वो मेरे चैनल को एक बार अनसब्सक्राइब करें, फिर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, ऑल नोटिफिकेशन को ऑल कर ले, ऑन कर ले ताकि कोई भी वीडियो आपका मिस ना हो। चलिए वीडियो समाप्त करते हैं। इस वीडियो को ध्यानपूर्वक देखने के लिए और इस चैनल पर अंत तक बने रहने के लिए प्रेमपूर्वक दिल से धन्यवाद।